कान्हा कान्हा, भूलू ना भूलू ना मैं कभी नाम तुम्हारा, दास हूँ तेरे चरणों का। सबको प्रणाम।
बहुत सुंदर भजन। श्री राज जी की असीम कृपा। आपकी माता जी बहन सरला शर्मा गाती हैं, आपकी धर्मपत्नी नेहा शर्मा गाती है और आपका बेटा रुद्राक्ष गाएगा। ये राज्य की कृपा है, बनी रहे और आप ऐसे ही सुंदर कार्यक्रम हमें देते रहें। आपको प्रेम प्रणाम। अब हम पांच पद्मावती पुरी धाम पन्ना जी से सौरभ धामी जी हमारे सामने आ गए हैं। आज पद्मावती पुरी धाम का आशीर्वाद प्रदान करते हुए एक भजन अथवा वाणी गायन गाएं, उसके बाद वाणी चर्चा हो।
बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, धाम के धनी की जय। समस्त सुंदर साथ के चरणों में मेरा प्रेम प्रणाम। आज एक भजन है हमारी बांके बिहारी के ऊपर। श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी। श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी। श्याम वर्ण मेरो श्याम मुरारी, छवि परवारी। श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी। श्याम वर्ण मेरो श्याम मुरारी, छवि परवारी। श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी। मोर मुकुट की छटा मन भावन, मोर मुकुट की छटा मन भावन। कानन कुंडल रूप सुहावन, केश घटाकारी मतवारी वारी। श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी।
लाडले सुंदर साथ जी, आप समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज शर्मा जी के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम।
श्याम वर्ण मेरो श्याम मुरारी, छवि परवारी।
लाडले सुंदर साथ जी, अभी वाणी चर्चा इस भजन के बाद होगी।
श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी।
थोड़ी देर के लिए दो मिनट तीन मिनट में ये भजन पूरा होगा तो हम वाणी चर्चा प्रारंभ करते हैं।
बाके नयन की बाकी नजरिया, चित चितवन हर लेत सवरिया।
ठीक है सुंदर साथ जी, आप सभी यूं ही बने रहें।
बाके नयन की बाकी नजरिया, चित चितवन हर लेत सवरिया। रसिया रसिक पीतांबर धारी वारी। श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी। श्याम वर्ण मेरो श्याम मुरारी, छवि परवारी। श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी। मस्तक टीका चमकता दमकता, मस्तक टीका चमकता दमकता, अंग अंग उन माद छलकता। ठुमक ठुमक पग धरत बिहारी बिहारी। श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी। श्याम वर्ण मेरो श्याम मुरारी, छवि परवारी। अधर रसीले रंग रस भीने, अधर रसीले रंग रस भीने, मीठी तान कहत मुरली में, रूप अनूप सदा सुखकारी वारी। श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी। श्याम वर्ण मेरो श्याम मुरारी, श्याम मुरारी, श्याम पिया तोरी छवि परवारी, छवि परवारी। बोले श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। प्रणाम सुंदर जी।
राम पिया तोरी छवि परवारी, बहुत सुंदर भजन। पांच पद्मावतीपुरी धाम पन्ना जी से भैया और अमी शर्मा जी ने गाया। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। इसी प्रकार जुड़ते रहें कभी और मौका देते रहें। अब आइए वाणी चर्चा आज पांच मिनट देर हुई, कोई बात नहीं, हमें पांच पद्मावतीपुरी धाम पन्ना जी का आशीर्वाद मिला। अब हम परम सम्मानीय परमविदुषी बहन_शारदा प्रणामी से आग्रह करते हैं, आपकी फेसबुक पर तो शायद पहले ही चल रही होगी और आप अब आज आज के वाणी का आनंद प्रदान करें। प्रणाम जी, क्योंकि आपके बाद बच्चों का कार्यक्रम शुरू हो जाएगा।
बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। श्री वंदो सतगुरु चरण को करूं सो प्रेम प्रणाम। आशो भरण मंगल करन श्री देवचंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूल पति श्री मेहराज सुनाम। तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करूं प्रणाम। श्री प्राणनाथ तुम सत्य हो, तुमसे चलत जहाज। मैं आधीन करनी नहीं, बाहें ग्रहे की लाज। जारे धनी धनवट करें, त्यारे बल बैरी ना हरे। वली गया काम सराड़े चढ़े, मन चितव्या कारज सरे, मन चितव्या कारज सरे। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। परम श्रद्धेय आत्म संबंधी श्री राजी महाराज के लाडले एवं प्यारे श्री एच के एल आहूजा जी, मनीष जी एवं समस्त धाम धनी के लाडले सुंदर साथ जी, आप समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। लाडले सुंदर साथ जी, आइए धाम धनी के चरणों में एक भजन रखते हुए फिर थोड़ी सी वाणी चर्चा करेंगे।
रूह हक की लाडली है, रूह तेरे अर्श की है। तुम ही मेरे कायम साहिब, तू ही आशिकी है। रूह हक की लाडली है, रूह तेरे अर्श की है। अर्श किया है दिल को, फिर क्या कमी है। अर्श किया है दिल को, फिर क्या कमी है। कॉल किया जो हक ने, आई वो घड़ी है। कॉल किया जो हक ने, आई वो घड़ी है। हक पे मिटा दे खुद को, यही जागनी है। रूह हक की लाडली है, रूह तेरे अर्श की है। तुम ही मेरे कायम साहिब, तू ही आशिकी है। रूह हक की लाडली है। हक ने है भेजा तोहफा, रूह को मिला है मौका। हक ने है भेजा तोहफा। तोहफा क्या है? ये अठारह हजार सात सौ अठावन वाणी जो धामधनी ने हम सुंदर साथ के लिए परम धाम से तोहफा भेजा है और रूह को इसका रस लेने का मौका मिला है। हक ने है भेजा तोहफा, रूह को मिला है मौका। बेशक इलम है पाया, मुतलक इलम है पाया, जो बेशक था। माशूक हंस के पूछे क्या जागती है रूह, हक की लाडली है रूह तेरे अर्श की है। तुम ही मेरे कायम साहिब, तू ही निस्बती है हक की लाडली है। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। आइए लाडले सुंदर साथ जी, थोड़ी देर के लिए हम चर्चा का रस पान करें। कल हम सुन रहे थे, फेर कर भलो आयो अवसर, खुले भाग धनी में चित धर। आपने छोड़ने ना करे संसार, पर धनी धाम विछोवा ना सहे लगार। विछोवा नहीं कछु पक्ष तारतम, बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। धाम धनी अक्षरातीत निष्कलंक बुद्ध अवतार श्री इंद्रावती जी की आत्म प्रकाश हिंदी के अंदर हम सुंदर साथ को संबोधन करते हुए कह रही हैं कि ए लाडले सुंदर साथ जी, हमारे पास तो सुनहरा मौका फिर मिल गया हमें, क्योंकि सतगुरु देवचंद्र जी महाराज धाम गए ना तो बड़ा दुख हुआ कि अब जागनी कैसे होगी। लेकिन वही सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज तुरंत दूजा देह धारण कर लिया। कहा? दूसरे जामे के अंदर स्वामी श्री प्राणनाथ जी के हृदय के अंदर, श्री इंद्रावती जी के हृदय के अंदर वही प्राणनाथ, वही सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज आके विराजमान हो गए। तो श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं, लाडले सुंदर साथ जी, अगर हम तारतम से विचार करें ना तो विछुआ नहीं कछु पक्ष तारतम। तारतम वाणी को पढ़ें और तारतम वाणी को जानने के बाद हमें पूर्ण पहचान हो जाती है कि धामधनी तो हमसे अलग है ही नहीं, प्रीतम तो हमसे अलग है ही नहीं, है ना। विछोआ नहीं कछु पक्ष तारतम, तारतम देखा जाए क्योंकि लाडले सुंदर साथ जी हमारा परात्म का तन मूल मिलावे में श्री राजश्यामा जी के श्री चरणों में बैठा है। धनी जी वाणी में कहते हैं दो तन तले कदम, दोनों तन श्री राजी महाराज के चरणों में, आत्म पर आत्म, पर आत्म हमारी मूल मिलावे में बैठी है, है ना सुंदर साथ जी। और इस आत्मा के दिल को धामधनी अर्श करके बैठे हैं। अभी आप भजन में सुन रहे थे, अर्श किया है दिल को फिर क्या कमी है, है ना। जब अर्श करके दिल के अंदर विराजमान हो गए फिर किस चीज की कमी रहेगी, है ना। तो धाम के धनी फरमा रहे हैं कि विछोआ नहीं कछु पक्ष तारतम। अगर तारतम वाणी को देखा जाए तो हम धनी से जुदा है ही नहीं। दो तन तले कदम, दोनों तन हमारे श्री राजी महाराज के चरणों में है।
पर आत्म मूल मिलावे में और आत्म के अंदर धनी विराजमान है। सुपन में माया देखे हम, कहते ये तो सपना देख रही है मेरी पर आत्म का तन है ना जो, वो मूल मिलावे में बैठ के इस सपने को देख रहा है। हम ये माया एक सपने के रूप में देख रहे हैं। सुपन विछुआ धनी ना सहे। देखिए सुंदर साथ जी कितनी प्यारी बातें करती हैं श्री इंद्रावती जी की आत्म। श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमा रही हैं कि लाडले सुंदर साथ जी, ये सपने का भी विछोड़ा है ना, चाहे हमारा परात्म का तन सपना देख रहा है, है ना, और हम सपने रूपी संसार के अंदर आए हैं। और धनी जी श्रृंगार ग्रंथ में फरमाते हैं, सुपन होत दिल भीतर रूह काहू ना निकसत। जो सपना होता है ना वो हमारे दिल के अंदर चलता है, रूह नहीं जाती, सपना आता है। और सपना कहाँ होता है? रूह के अंदर। हम परम धाम में बैठ के ये सपना देख रहे हैं, है ना, और वहां बैठ के ये सपना देख रहे हैं। और श्रीजी साहिब जी फरमा रहे हैं श्री इंद्रावती जी की आत्म कि वो सपने का भी विछोड़ा धामधनी सहन नहीं कर रहे। सुनिए चौपाई को, सुपन विछोआ धनी ना सहे, तारतम वचन प्रगट कहे। ये तारतम वाणी के वचन प्रगट रूप में कह रहे हैं कि ये सपने का विछोड़ा भी हमारे धाम के धनी सहन नहीं कर रहे। ल्याए वचन तारतम सार, हमें सपने में भेजा, सुपन रूपी संसार में भेजा, हमारी सुरताई उतर के आई और इस ब्रह्मांड के अंदर भी हमारे धाम के धनी सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज तारतम लेके आ गए। ल्याए वचन तारतम सार, खोले पार के पार द्वार। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। कहते ऐसे तारतम वाणी हमारे धाम के धनी लेके आ गए कि पार के पार, अक्षर से भी परे, अक्षरातीत धाम के दरवाजे खोल दिए। किसने? धाम धनी ने। भजन की लाइन में कहते हैं, फना के वजूदों को भी हक ने ना छोड़ा है। हमने ये नाशवान तन धारण किए और नाशवान तन को भी राजी ने नहीं छोड़ा। और फना के वजूदों को भी हक ने ना छोड़ा है, आशिकी निभाई कैसी आरश को भी छोड़ा है। सनमंद हमारा जाने हो, सनमन हमारा जाने सारी दुनिया, हम रूहें हैं दुल्हनिया, अपने पिया की हम रूहें हैं दुल्हनिया। हर पल है साथ रहते हो, हर पल है साथ रहते गोपनिया, हम रूहें हैं दुल्हनिया, अपने पिया की हम रूहें हैं दुल्हनिया। छोटी सी एक भूल से हम आ गए परदेश में, छोटी सी एक भूल से हम आ गए परदेश में, संग में है आप आए देखो कैसे भेष में, संग में है आप आए देखो कैसे भेष में, आए हैं लेने हमको हो, आए हैं लेने हमको छाई खुशियाँ, हम रूहें हैं दुल्हनिया, अपने पिया की हम रूहें हैं दुल्हनिया। हर पल है साथ रहते हो, हर पल है साथ रहते गोपनिया, हम रूहें हैं दुल्हनिया, अपने पिया की हम रूहें हैं दुल्हनिया। कैसी हिकमत से उतारी है नासूत में, एक युक्ति बना के और इस मृत्यु लोक के अंदर धनी ने कैसे भेजा कि हमारे परात्म वाले तन को तो मूल मिलावे के अंदर बैठा लिया और इस तन को धनी अर्श करके बैठ गए। कैसी हिकमत से उतारी है नासूत में, अर्श और ख्वाब देखे बैठी है लाहूत में, अर्श और ख्वाब देखे बैठी है लाहूत में। पूछे धनी जी हमसे हो, पूछे धनी जी हमसे क्या कमियां, हम रूहें हैं दुल्हनिया, अपने पिया की हम रूहें हैं दुल्हनिया। इश्क धनी का हमसे हो, इश्क धनी का हमसे गोपनिया, हम रूहें हैं दुल्हनिया, अपने पिया की हम रूहें हैं दुल्हनिया।
लाडले सुंदर साथ जी, धामधनी कहते हैं कि मैं आपका विछोड़ा एक पल के लिए भी सहन नहीं कर सकता। श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमा रही हैं, ल्याए वचन तारतम सार। कहते ये अठारह हजार सात सौ अट्ठावन वाणी लेके आए, खोले पार के पार द्वार, और हम ब्रह्म आत्माओं के लिए धामधनी ने परम धाम के दरवाजे खोल दिए, है ना। जानो जिन आशंका रहे, धामधनी कहते हैं कि सुंदर साथ को ना मात्र भी शक नहीं रहना चाहिए, भ्रम नहीं रहना चाहिए। साथ ऊपर धनी एता ना सहे, हमारे धाम के धनी इतना भी सहन नहीं करते। मेरा सुंदर साथ ऐसे ना समझ ले कि हमें धनी ने यहाँ भेज दिया है, किसी प्रकार की कोई शंका ना रहे। और धाम धनी इतना भी सहन नहीं करते। धनी के गुण में कहते कहूं, देखिए सुंदर साथ जी, कल भी हम गुण की बात कर रहे थे कि हमारे अंदर कितने अवगुण हैं और धनी के गुण की मैं क्या कहूं। अभी भी वही कह रही हैं कि धनी के गुण की मैं कहते कहूं, मैं मेरे धाम धनी के गुण, गुण मीन्स होता है कृपा, मैं मेरे धनी की कृपा, मैं मेरे धनी के गुणों का कितना वर्णन करूं, मैं अबूझ कछु बहुत ना लहूं। अभी भी श्री इंद्रावती जी की आत्म प्रकाश हिंदी के अंदर फरमा रही हैं कि मैं अबूझ हूं, अनजान हूं, अभी भी ज्यादा नहीं समझ रही। धनी के गुण को नहीं पार, धनी ने जो हमारे ऊपर गुण किए हैं, धनी ने जो हमारे ऊपर कृपा की है, लाडले सुंदर साथ जी, श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती है धनी के गुणों का तो कोई पारावार नहीं है, ना कर ना सके कोई निर्वार। कहते हैं धनी के गुणों को गिनती कोई कर नहीं सकता, क्योंकि श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमाती है कि श्री धनी जी के गुण लिखे। एक धनी जी के गुण का प्रकरण इस प्रकाश हिंदी के अंदर आया। कहती है श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमाती है कि ए धनी, मैं आपके गुण लिखने लगी हूं। अब मुझे धनी जी ध्यान से सुनना सुंदर साथ जी, दो मिनट की बात है, ध्यान से सुनना, सुनोगे तो हमेशा के लिए समझ आ जाएगी। श्री इंद्रावती जी की आत्म जब अपने धनी की कृपा और धनी के गुणों को लिखने लगी तो उन्होंने कहा, ए धनी, ये चौदह तबक ब्रह्मांड की जो धरती है ना, इसका मैं कागज बना लूं, ठीक है, और सात समुंदर का मैं शाही बना लूं, ध्यान से, चौदह तबक ब्रह्मांड की धरती का कागज़ बना लिया और सात समुंदर की शाही बना ली और जितनी भी वनस्पति निर्माण करती हैं, उन सब की कलमें बना ली और कलम भी इतनी बारीक कि कथुए का पैर सबसे बारीक, उतनी बारीक कलम मैं बना लूँ। ठीक है सुंदर साथ जी? और कहते हैं जब गुण लिखने लगूं तो एक गुण लिखते हुए एक ज़ीरो लगा दूँ कि दस हो गए, और फिर एक गुण लिख के फिर ज़ीरो लगा दूँ, सौ हो गए। ऐसे करते करते श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमाती हैं कि लाडले सुंदर साथ जी, मैं सरफा भी कर रही हूँ, कंजूसी भी कर रही हूँ, धनी के गुण लिखते हुए कि कहीं कागज़ कम ना पड़ जाए, क्योंकि मेरे धनी के गुण अपार हैं। कह रही है ना, धनी के गुण अपार हैं, कहीं कागज़ ना छोटा पड़ जाए, कहीं स्याही ना खत्म हो जाए और कहीं कलमे ना कम पड़ जाए। और कहती है इतने बारीक अक्षरों में मैं लिख रही हूँ धनी जी के गुण, और लिखते हुए ये भी सोच रही हूँ कि एक दूसरे के साथ चिपक भी ना जाए अक्षर। इतने इस प्रकार से मैं धनी के गुण लिख रही हूँ, और एक गुण लिखते लिखते ज़ीरो लगाती गई तो कहते धनी के गुण पदम नील तक पहुँच गए। और फिर कहती हैं क्यों गुण गिनूं इन आकार, पर कछु तो गिरना निर्धार। श्री इंद्रावती कहे मैं गुण गिनूं कछुक प्रकाशूं आप ओपूं। कहते श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमाती है कि धनी, मैंने सोचा मैं कुछ तो गुण गिन, गिनूं, अपने धनी की कृपा को कुछ तो गिनूं कि मेरे प्रीतम ने, मेरे धनी ने हमारे ऊपर क्या क्या कृपा करी। फिर कहते हैं श्री मोहम्मद के गुण ना देखे एक रत्ती, धनी जगाए के दिखावसी गुण, तब हांसी होसी अति घन। श्री इंद्रावती जी की आत्म ने कहा चरणों लाग कहे श्री इंद्रावती, गुण ना देखे किन एक रत्ती, मैं चरणों की कसम खा के कहती हूँ सुंदर साथ जी, मैं चरण पकड़ के कहती हूँ कि ए लाडले सुंदर साथ जी, हम समझ सुंदर साथ ने धनी की कृपा को, धनी को गुणों को रत्ती भर भी नहीं देखा, रत्ती भर भी खेल के अंदर आके एहसास तक नहीं किया कि धनी कितनी कृपा हमारे ऊपर कर रहे हैं। चरणों लाग कहे श्री इंद्रावती, गुण ना देखे किन एक रत्ती, धनी जगाए के दिखावसी गुण, तब हँसी होसी अति गुण घन। जब धनी जागृत करेंगे आत्मा को, तब पता लगेगा कि धनी ने मेरे ऊपर क्या कृपा करी और कितनी मेहरें करी मेरे ऊपर।
जब आत्मा जागृत होती है तब समझती है कि धनी की कृपा, धनी के गुण मैं किस प्रकार से गिनूं। इसीलिए कहा, गुण धनी के याद कर, पकड़ पिया के पाए, सुखे बैठ सुख पाल में, तोहे देसी वतन पहुंचाए। गुण धनी के याद कर। ए मेरी आत्म, अगर किसी की कृपा की कर्जदार है, किसी के गुण याद करने हैं, एहसान भी याद करने हैं, तो वो अपने प्रीतम के याद कर, धनी के याद कर, क्योंकि तेरे प्रीतम ने, तेरे धनी ने बाल्य से बुढ़ापन लग मेरे सर पे खड़े हक सुभान। याद कर, बचपन से लेके बुढ़ापे तक तेरे सिर पे अगर कोई खड़ी है तो वो श्री राजी महाराज। नजर से ना काड़ी मुझे अव्वल से आज दिन, क्यों कर कहूं मेहर महबूब की जो करत ऊपर मोमिन। नजर से ना काड़ी मुझे, मेरे प्रीतम ने, मेरे धनी ने मुझे नजरों से अलग नहीं किया। मूल मिलावे में परात्म के तन को नजरों के सामने बैठाया। और हुक्म तो है सब में, पर या में हुक्म नजर लिए। कहते धनी का हुक्म तो महामती कहती विश्व ब्रह्मांड के लिए, पर या में हुक्म नजर लिए। श्री राजी महाराज की पूरी नजर इस फना के वजूद पे भी रहती है। नजर से ना काटी मुझे अव्वल से आज दिन, ब्रिज से लेके जागनी ब्रह्मांड तक हमारे प्रीतम ने हमें नजरों से अलग नहीं किया। क्यों कहूं मेहर महबूब की जो करत ऊपर मोमिन। जो वो कृपा हम सुंदर साथ पे कर रहे हैं, जो गुण कर रहे हैं, जो एक एहसान हक का याद आवे तो चौदह तबक लगे जहर। कहते एक एहसान हक का याद आ जाए कि ऐसे भवसागर के अंदर मेरे प्रीतम ने मुझे भेजा, जिस भवसागर के लिए कहते हैं भवसागर की किने ना पाई किनार, सो तुम सहजे उतारे पार। जिस भवसागर का कोई सीमा नहीं है, कोई पारावार नहीं है, आपने धनी हमें सहजे ही ब्रिज के अंदर गोपद वच कर दिया और इस ब्रह्मांड के अंदर कहते हो तुम संसार नहीं छोड़ना चाहते। श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं मैं तुम्हें ना छोड़ूं लगार, रंचक मात्र भी मैं तुम्हें माया में छोड़ के नहीं जाऊंगी। ए लाडले सुंदर साथ जी, धनी कहते हैं मेहरों पर मेहर धनी पल पल किए जाते हो, सुख देने रूहों को चरणों में बुलाते हो। मेहरों पर मेहर धनी पल पल किए जाते हो, सुख देने रूहों को चरणों में बैठाते हो। मेहरों पर मेहर धनी पल पल किए जाते हो, सुख देने रूहों को चरणों में बैठाते हो। ये भी उन्हीं का गुण है, ये भी धनी की कृपा है जो आज हम इस वाणी को चख रहे हैं, इसका रसपान कर रहे हैं। अभी तो श्री इंद्रावती जी की आत्म हमें टेस्ट करा रही है कि देखिए सुंदर साथ जी, ये वाणी के अंदर कितना जोश है, कितना प्रेम है, और ये वाणी प्रेम और विश्वास, ये वाणी चर्चा देती है धनी के प्रति। लाडले सुंदर साथ जी, हमारा समय हो चुका है। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। आइए सुंदर साथ जी, हम चौपाई दोहराते हैं। करना सके कोई निर्वार, धनी के गुण में कहते कहूँ, मैं अबूझ कछु बहुत ना लहूं, धनी के गुण को नहीं पार, करना सके कोई निर्वार, करना सके कोई निर्वार। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, समस्त सुंदर साथ की जय, आज के आनंद की जय। प्रणाम जी।
वाणी चर्चा की अमृत वर्षा मन से, भाव से, श्रद्धा से, प्रेम से परम सम्मानीय परमविदुषी बहन_शारदा प्रणामी ने की। आनंद का सागर उमड़ा, सबने उसमें स्नान किया। अब आज शनिवार है, आज श्री राज शर्मा जी बाल मंच कार्यक्रम है, तो आइए मैं आमंत्रित करता हूँ बालिका श्रेया आहूजा आए और आज का कार्यक्रम संचालन करें। प्रणाम जी।
बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। समस्त फेसबुक के सुंदर साथ जितने भी चर्चा सुन रहे हैं, समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज शर्मा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। प्रणाम जी।